Season four episode eight start होता है और सॉल एक बस स्टेशन पर होता है। वहाँ से एक दूर टाउन पर वो जाने वाला होता है। वो Kim को बोलता है कि थर्सडे में पर यहाँ आ जाऊँगा। वो Kim से फिर अलविदा लेता है। वो जब बस में होता है तो बहुत सारे पोस्ट कार्ड्स वो लिख रहा होता है। अलग अलग उसके पास पेन्स वगैरह होते हैं। स्केच पेन से भी उस पर वो डेकोरेटिव डिज़ाइन वगैरह कर रहा होता है। बस में जो भी लोग होते हैं, उन्हें भी हमें फिर वो काम देता हुआ दिखता है। उन्हें हर पोस्ट कार्ड का वो पे कर रहा होता है और अलग अलग लोगों से अलग अलग हैंड राइटिंग में बहुत सारे पोस्ट कार्ड वो लिखा लेता है। फिर वो हमें दिखता है कि Coushatta नाम का एक गाँव होता है, वहाँ जाकर उसके पोस्ट ऑफिस से वो ये सब लेटर पोस्ट कर देता है। नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि Nacho अब सालामांका की जगह पर कलेक्ट कर रहा है सब मनी। Nacho सुपरवाइज कर रहा होता है और Nacho का जो प्रीवियस में काम था कि पैसे कलेक्ट करना, वो अब क्रेजी कर रहा है। वहाँ एक आदमी आता है, बोलता है कि एक ट्रबल हो गया था इसलिए मैं पूरे पैसे नहीं ला पाया। क्रेजी बोलता है कि नेक्स्ट वीक में तुम ला देना, पर Nacho उसे जाने नहीं देता। उस आदमी को पास बुलाता है और उसके ईयरिंग निकाल लेता है। वो आदमी ब्लीड करने लग जाता है। क्रेजी एट Nacho से बोलता है कि तुमने जो भी किया वो ठीक किया। Nacho फिर क्रेजी एट को बोलता है ये तुम्हें करना चाहिए था। Nacho घर पर जब आता है तो बहुत बड़ा उसका अब घर होता है, सब वही देख रहा है, तो इसलिए अब उसका प्रमोशन हो चुका है, तो अब ये हाउस भी वो अफोर्ड कर सकता है। उसकी गर्लफ्रेंड्स वगैरह वहाँ होती है, अपनी तिजोरी में जाकर वो पैसे वगैरह रख देता है। नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि कंस्ट्रक्शन के लोग हैं, तो उन सबको Mike ने एक बार में लाया हुआ होता है। ये एक स्ट्रिप क्लब भी होता है जहाँ उन्हें स्ट्रिप डांस वगैरह भी मिल सके, उनका एंटरटेनमेंट भी हो जाएगा और वो जॉब में भी अच्छा सा कंसंट्रेशन कर पाएंगे। ये आइडिया इस कॉन्ट्रैक्टर का होता है, तो इसलिए Mike ने उन सबको यहाँ लाया हुआ होता है। वो बार बार बैठे हुए थे और वहाँ सिडनी की पिक्चर होती है। सिडनी में इंफ्रास्ट्रक्चर होता है, वो कॉन्ट्रैक्टर बोलता है कि मेरे फादर ने बनवाया था। वहाँ और भी एक रशियन आदमी होता है, कॉन्ट्रैक्टर भी रशियन होता है, तो उसके लिए एक ड्रिंक वो ऑफर करता है। फिर बाहर कंस्ट्रक्शन वर्कर्स जो होते हैं उनका ट्रबल हो जाता है। जैसे हमें पता है कि काय किसी भी नहीं सुनता, उसी ने ट्रबल क्रिएट किया होता है। Mike फिर वहाँ पहुँच जाता है। वहाँ का जो बाउंसर होता है वो बोलता है कि स्ट्रिप डांसर के साथ इसने बदतमीजी की थी। Mike फिर उन्हें बहुत सारे पैसे दे देता है और बोलता है कि मुझे कोई भी ट्रबल नहीं चाहिए। फिर वो पार्टी यही ख़त्म कर देते हैं। उन वर्कर्स को आगे भेज देता है और कॉन्ट्रैक्टर को फिर से मिलने जाता है। जब Mike बार में आता है तो कॉन्ट्रैक्टर उसे आदमी से बात कर रहा होता है और उन्हें अपने अंडरग्राउंड वर्क के बारे में बोल रहा होता है। वो अब ड्रंक होता है तो कुछ भी बोल सकता है, इसलिए Mike उसे फिर से घर ले जाता है। सॉल घर पर होता है पर Kim उससे बात नहीं कर रही होती। फिर सॉल अपने पुराने ऑफिस में आ जाता है। वो अपने पुराने ऑफिस में काम कर रहा होता है तो वहाँ की ओनर उसे मिलने आती है। वो बोलती है कि तुम यहाँ क्यों हो? सॉल बोलता है कि मेरा मन किया इसलिए आया हूँ। वो उससे पूछती है कि क्या तुम्हारा उससे झगड़ा हो गया है? सॉल इतना अच्छा आंसर नहीं करता तो वो बोलती है कि वो तुमसे नाराज़ है। नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि एडीए जो होती है उसके साथ अब Kim बैठी हुई होती है। Kim के जो भी सब असिस्टेंट होते हैं श्वाइकर और कोकली के पास से, तो ये पूरे असिस्टेंट उसके साथ होते हैं। वो उस एडीए को बोल रही होती है कि मुझे मेरे क्लाइंट को जेल में नहीं देखना, उसे सिर्फ फाइव मंथ की प्रोबेशन हो सकती है पर इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं होना चाहिए।
अगर उसने उसे वो नहीं दिया तो वो पूरा पेपर वर्क उन पर थोपने वाली होती है। जिस पुलिस ऑफिसर ने ह्यूल को अरेस्ट किया होता है, उसकी पर्सनल फाइल भी वो उससे मांगती है। मीटिंग होने जाने के बाद एडीए किम से बोलती है कि तुम्हें क्या लगा कि ये तुम सब असिस्टेंट वगैरह मुझे दिखाओगे तो मैं डर जाओगी? ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। तो किम बोलती है कि हम देखेंगे कि क्या होगा। Mike अब कॉन्ट्रैक्टर को बहुत ही डांट रहा होता है। उस कॉन्ट्रैक्टर ने इमेज बनाई थी कि कैसे वर्क वो कर रहा है और उन लोगों को भी, उस बार में जो लोग थे उन लोगों को भी इसने ये दिखाई थी। तो अब Mike वो इमेज उसे दिखाता है और उसे बहुत ही डांट रहा होता है। वो कॉन्ट्रैक्टर बोलता है कि मैंने ऐसा स्पेसिफिक कुछ वर्क उन्हें नहीं बताया, मैं क्या कर रहा हूँ, कैसे कर रहा हूँ, ये सिर्फ मैंने उससे समझा रहा था। वो Mike को अश्योर करता है कि इससे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली। नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि Kim और एडीए जो होती है उन दोनों को जज ने बुलाया होता है। जज बहुत ही चिढ़ा हुआ होता है क्योंकि सॉल ने जो भी पोस्ट कार्ड बनाए थे वो सब अब जज के यहाँ डिलीवर हो चुके हैं। वो एडीए से पूछती है कि ह्यूल कौन है, ये तो मुझे कोई हीरो लगता है, क्योंकि ये जो सब पोस्ट कार्ड होते हैं ये अलग अलग नेम से एक ही टाउन से आए हैं, ऐसा सॉल ने प्लान किया होता है। सब लोग कैसे ह्यूल को सपोर्ट कर रहे हैं इस पोस्ट कार्ड में पता चल रहा होता है। इस पोस्ट कार्ड में ये भी होता है कि ह्यूल का सपोर्ट करने सब अल्बुकर्क आने वाले हैं। तो जज को ये ट्रबल नहीं चाहिए होता, तो एडीओ को बोलता है कि तुम दोनों एक डील बनाओ और इससे सुलटा लो। Kim बोलती है कि हमने कोशिश की थी पर ये वर्कआउट नहीं हो रहा। जज बोलता है कि तुम्हें यह वर्कआउट करना ही पड़ेगा। एडीए फिर अपने ऑफिस में होती है और अपने जो असिस्टेंट्स वगैरह होते हैं उन्हें बोलती है कि हमें ह्यूल पर जो भी मिल सके हमें सब वो इकट्ठा करना है। फिर वो जो लेटर्स होते हैं उनको देखती है। उन लेटर में ह्यूल की बहुत ही प्रेज वगैरह की होती है। कुछ लेटर में नंबर्स भी होते हैं, तो वो नंबर डायल करना सबको बोल देती है। वो खुद एक नंबर डायल करती है। ये जो नंबर लगता है ये सब मोबाइल सॉल के पास ही होते हैं। जो फिल्म स्कूल के लड़के होते हैं जो हमेशा सॉल की मदद करते हैं कुछ भी शूट वगैरह करने के लिए, उन्हें सॉल ने हायर किया होता है। उसमें से एक लड़की कॉल उठाती है और बोलती है कि ह्यूल बहुत ही अच्छा है, ये एक रिलीजियस लड़की है, ऐसा वो प्रिटेंड करती है। वो बोलती है कि ह्यूल पर तुम्हें इंक्वायरी कर रहे हो तो तुम्हें गॉड माफ़ नहीं करेगा, ह्यूल बहुत ही अच्छा है और तुम्हारी मिसअंडरस्टैंडिंग हो चुकी है। ह्यूल चर्च के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है और चर्च के लिए वो डोनेशन वगैरह भी कलेक्ट कर रहा होता है। ऐसे उन्होंने ऑनलाइन वेबसाइट बनाई हुई होती है। यह भी सॉल ने क्रिएट की होती है और चर्च के प्रीस्ट का उस वेबसाइट के नीचे नंबर होता है। फिर एडीए प्रीस्ट को कॉल करती है। फिर एडीए को लगता है कि वो प्रीस्ट से बात कर रही है और वो ह्यूल पर जो भी चार्जेस वगैरह होते हैं वो बोलती है। फिर सॉल प्रीस्ट होने का प्रिटेंड करता है और बोलता है कि ह्यूल बहुत ही अच्छा लड़का है, तुम्हें एक मिसअंडरस्टैंडिंग हो चुकी होगी, वो अपने फ्रेंड को ही हेल्प कर रहा होगा और तुम्हें मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई है, ऐसा उसे बताता है। फिर एडीए पूछती है कि ह्यूल को क्यों इतना सब भाव देते हैं, क्यों वो इतना फेमस है। तो सॉल प्रीस्ट बोलता है कि उसने हमें बहुत ही हेल्प की थी।
वो एक हीरो है। जब चर्च में आग लग गई थी तो सब लोगों को उसने बचाया था। वो चैरिटी के लिए भी हमें हेल्प करता है और हम उसे सपोर्ट करने के लिए कोर्ट में भी आने वाले हैं। ये बातचीत खत्म हो जाती है और फिल्म स्कूल के जो लड़के होते हैं, सॉल उन्हें बता कर जाता है कि अगर कॉल कोई भी आए तो तुम्हें पिकअप करना है। वो सब कॉल को पिकअप नहीं करने वाले होते, तीन में से एक ही कॉल को पिकअप करने वाले होते, यानी किसी को शक ना जाए। बहुत सारे मोबाइल वहाँ होते हैं। नेक्स्ट सीन में हमें डायरेक्टली दिखता है कि एडीए Kim के साथ डील पक्की करती है। ये सक्सेसफुल हो जाती है और फिर सॉल और Kim दोनों इंटीमेट हो जाते हैं। नेक्स्ट सीन में हमें मीटिंग दिखाई दी गई है Kim और मेसा वर्डे के पास। मेसा वर्डे का ओनर केविन, वो उससे पूछ रहा होता है कि मैंने जो ऑफिस की डिज़ाइन बनवाए थे उसमें मुझे एक डिज़ाइन बहुत ही अच्छा लगा है। वो ब्रांच बन चुकी होती है तो वो बोलता है कि मुझे इसी तरह की सब ब्रांचेस चाहिए। केविन के असिस्टेंट बोलती है कि ये इम्पॉसिबल है और हमें बहुत सारे मंथ्स लगेंगे और हमारा बहुत टाइम वेस्ट हो जाएगा। वो Kim से भी पूछता है कि क्या ये पॉसिबल है? Kim बोलती है कि इम्पॉसिबल है, हम ये नहीं कर सकते। पर Kim अब सोचती है और उसे आइडिया आता है कि अगर सॉल की मदद उसने ली तो ये फिर से वो कर सकती है। नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि Mike गस को जो अंडरग्राउंड लैब का जो प्रोग्रेस होता है वो दिखा रहा होता है। उनका काम जो होता है वो अब डिलेड हो चुका होता है। बहुत सारी तकलीफें उन्हें आ रही होती है, इसलिए अब और भी तीन चार मंथ लगने वाले होते हैं। नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि सॉल अपने लिए ऑफिस बना रहा होता है। Kim रास्ते से गुजर रही होती है तो वो सॉल की गाड़ी देखती है और रुक जाती है। सॉल फिर उसे बोलता है कि हमने ये जो भी किया ह्यूल के लिए वो अब मैं फिर से नहीं करने वाला। Kim पूछती है कि क्यों नहीं करने वाले? Kim भी अब ये फिर से करने में इंटरेस्टेड होती है। उसे अब लॉ को मैनिपुलेट करना अच्छा लग जाता है। वो बोलती है कि हम डिसाइड करेंगे कि कब हमें यूज़ करना है कब नहीं। नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि Nacho रेस्टोरेंट में आता है, तब वहाँ एक आदमी कुक कर रहा होता है। ये भी सालामांका फैमिली का मेंबर होता है। इसका नाम होता है लालो सालामांका। Nacho उससे पूछता है कि क्यों वो यहाँ आया है। वो बोलता है कि मेरा ऐसा कुछ भी नहीं है, मैं यहाँ सिर्फ नज़र रखने आया हूँ। उसे बोलता है कि तुम जो भी कुछ संभाल रहे थे वही तुम संभालोगे, मैं तुम्हें कुछ डिस्टर्ब वगैरह नहीं करने वाला। यही एपिसोड ख़त्म हो जाता है।